नमस्कार दोस्तों, बिंदास बोल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भारत का भविष्य कैसा होगा, प्रकाशमय या अंधकारमय? कभी-कभी इतिहास में ऐसे लम्हे आते हैं, कभी-कभी, जहां कोई एक व्यक्ति समय की धारा की दिशा फिक्स कर देता है। जी हां, अभी कुछ दिन पहले की बात थी जब supreme court ने एक फैसला दिया कि electoral bonds जिसके द्वारा काला धन पार्टीज को दिया जाता है असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तारीख दी गई तेरह मार्च तक जनता के सामने सारे मुद्दे रख दिए जाएं और छह मार्च तक उसकी सारी तैयारियां करके चुनाव आयोग को सौंप दिया जाए। छह मार्च तो आया नहीं, उससे पहले एक याचिका दो दिन पहले डाल दी गई, हमें और वक्त चाहिए, हम तेरह मार्च तक ये सारी प्रक्रियाएं पूरी नहीं कर सकते हैं। कौन है इसके पीछे, कहां से आता है ये पैसा? सोलह हजार करोड़ के अंधकार की कहानी है। ये सोलह हजार करोड़ देने वाला कौन है? क्या ये चीन की कंपनियां हैं? क्या ये माफिया है? क्या ये गैंगस्टर हैं? क्या ये अंडरवर्ल्ड के लोग हैं? क्या ये वो लोग हैं जो सोने के स्मगलर हैं या भारत में ड्रग्स के और हवाला करेंसी के स्मगलर्स हैं? कौन है ये लोग? कोई तो है। अगर भारत में ये त्रिकोण इस समय कामयाब है कि सोने की स्मगलिंग, ड्रग्स की स्मगलिंग, हवाला करेंसी की स्मगलिंग बिल्कुल टॉप पर चल रही है, तो इसका फायदा राजनीतिज्ञों को भी मिल रहा था, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं। क्या यही पैसा घूम कर आ रहा है? क्या electoral bond के अंदर पैसा शेल कंपनियों से, साइप्रस से, दुबई से, मॉरिशस से, हांगकांग से और सिंगापुर से आ रहा है? और कौन है वो लोग जो पैसा डाल रहे हैं? कौन है वो लोग जो पैसा डाल रहे हैं लेकिन उनका केवाईसी नहीं किया जाता है? कौन है वो लोग? कौन है वो लोग जिनका सिंपल डेबिट क्रेडिट की आप बैंक में पैसा जमा करते हैं तो उसके अंदर अकाउंटिंग नहीं होता है? डिजिटल युग के अंदर जहां बड़ी-बड़ी हामियां भरी जाती हैं कि हम डिजिटल युग के पराकाष्ठा पर पहुंच रहे हैं, वो मोदी जी जो कहते हैं, मोदी जी जो कहते हैं कि हम डिजिटल युग की पराकाष्ठा में हैं, हर चीज अकाउंटेबल है, वहां पर अपारदर्शिता और केवाईसी के नियमों की धज्जियां उड़ाई जाती हैं और कानून बना दिया जाता है कि इस कानून के अंतर्गत आप किसी भी व्यक्ति का केवाईसी नहीं मांगेंगे। है ना, है अजीब सी बात, अजीब सी बात है। ये एक अजीब सी बात इसलिए भी लगती है कि electoral bond scheme 2018, it was categorically provided under clause 7(4), the information furnished by the buyer shall be treated as confidential by the authorized bank and shall not be disclosed to any authority. किसी को नहीं बताया जाएगा कि भाई ये किसने खरीदे हैं।
है ना अजीब अजीब सी बात। फिर section one two, section point one point one two, वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, वो क्या कहता है? No detail of bond purchaser, उसकी कोई डिटेल नहीं ली जाएगी, including KYC and other details will be entered in the core banking system. उनकी जो बैंकिंग डिटेल्स नहीं आएंगी उसको बैंकिंग सिस्टम के अंदर एंटर नहीं किया जाएगा। Details of purchases made at the branches are not maintained centrally at one place. कमाल की बात है, अजीब सी बात है। उनतीस ब्रांचेस होंगी, such as the name of purchaser, donor, which could be tallied with the date of issue, place of issue, bank, denomination of the bank, the bond number. Bank ने क्या कहा? अब किस ढंग से उसकी एनोनिमिटी, यानी कि ये जो स्मगलर्स हैं, ये जो अंडरवर्ल्ड के लोग हैं, माफिया हैं, जो डोनेट कर रहे हैं, उनको प्रोटेक्ट करना है कि उनकी एनोनिमिटी को प्रोटेक्ट किया जाएगा। Data related to the issuing the bond and data related to the redemption was kept recorded in two different silos, जहां कोई भी सेंट्रल डेटाबेस नहीं होगा। और फिर ये सारे बंद लिफाफे कहां जाएंगे साहब? ये बंद लिफाफे एसबीआई की मेन ब्रांच मुंबई में जाएंगे। आप सोचेंगे इस डिजिटल युग के अंदर सब चीजें बिना केवाईसी के बंद लिफाफों में हो रही हैं। ये बंद लिफाफों का फैशन कब से शुरू हुआ, किसने अलाउ किया था साहब? ये मैंने कहा भारत का भविष्य प्रकाशमय होगा या अंधकारमय होगा, अब इस बात का फैसला चंद्रचूड़ साहब पर है। चंद्रचूड़ का अब लिटमस टेस्ट है, भारत के मुख्य न्यायाधीश वो फैसला करेंगे कि भारत की दशा और दिशा क्या होगी। वो फैसला करेंगे कि भारत लोकतंत्र के रूप में रहेगा या भारत एक पूरा का पूरा अंडरवर्ल्ड या माफिया तंत्र के रूप में ऑपरेट करेगा। आपने चंद्रचूड़ साहब ये अलाउ किया कि हाँ पांच साल इंतजार हो गए और अब आपने कहा कि असंवैधानिक है, ये सोलह हजार करोड़ कहां से आते हैं, जरा बताइए भारत के सिस्टम में। अब आपको आदेश देना होगा, ये आपका टेस्ट है, हमारा नहीं, आपका टेस्ट है कि भारत किस रूप में जिंदा रहेगा, भारत किस रूप में लोगों के सामने आएगा। कमाल की बात है कि ये शेल कंपनियां आती हैं, अंडरवर्ल्ड के लोग आते हैं, लोग आके यहां पर खरीदते हैं। फिर अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन है इसका? बाईस हजार दो सौ सत्रह और चौवालीस हजार चार सौ चौंतीस सिर्फ दो ही तो एंट्री है उसके अंदर, कुल मिला के इनकी काउंटिंग करने में इनको तकलीफ होती है। ये कहते हैं कि हमें तीन महीने का समय चाहिए और एक मिनट के अंदर एसबीआई करोड़ों एसएमएस भेज देता है, आपके पैसे पेंडिंग है, आपका क्रेडिट कार्ड का बिल पेंडिंग है, आपका ये पेंडिंग है, आपका शॉर्ट अमाउंट है तो आपके ऊपर पेनल्टी लग जाएगी आपको। कमाल की बात है साहब, कमाल की बात है। एक ऐसा तंत्र पैदा किया जाता है जिसके अंदर लोगों से कहा जाता है कि आप पैसा जमा करा सकते हो, आपकी कोई डिटेल जाहिर नहीं की जाएगी, कोर बैंकिंग सिस्टम के अंदर नहीं डाली जाएगी। बहुत अच्छी बात है।
इसके बाद जिसके बैंक अकाउंट में पैसा जाता है उसे यह नहीं बताया जाता है कि तेरे पास पैसा आया कहां से। आज मेरे अकाउंट में सौ रुपए आता है तो मुझे पता है कहां से आया, बैंक को पता है, और जरा सा पैसा ज्यादा आ जाए तो बैंक इंक्वायरी करता है पैसा आ कहां से रहा है तुम्हारे पास। लेकिन यहां कोई पूछने वाला नहीं है। कह दिया गया कि ये इलीगल है, ये कानून है। कानून जो आपको सूट करे, यानी कि अंधकार को पैदा करने का कानून तो आप करेंगे, तब तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा। कोई केवाईसी नहीं, हद हो गई भाई। चोरों की केवाईसी नहीं हो रही है, ईमानदारों की आपकी और मेरी केवाईसी होती है, चार चार बार होती है। जरा ये तो बताइए कि कोई एक आदमी है जो उस देश को टुकड़े करके बेच रहा है, आपने कितना बेनिफिट दिया उनको? बेनिफिशियरी कौन है इसका? कौन है लोग जिनको ये बेनिफिट फ्लो होके जा रहा है, जिनको योजनाएं सौंपी जा रही हैं, जिनको प्रोजेक्ट सौंपे जा रहे हैं, कौन वो लोग? जो आदमी हजार करोड़ देगा आपको, पांच सौ करोड़ देगा, वो कोई धर्मात्मा तो है नहीं, वो तो कोई इसका मतलब चोर उचक्का ही हो सकता है फिर तो। अगर आप उसका नाम नहीं बताना चाहते तो फिर तो चोर उचक्का है। क्यों नहीं बताना चाहते? ट्रांसपेरेंसी क्यों ना हो? पीएम केयर फंड में यह किया गया। वो प्रधानमंत्री जो कहते हैं कि ट्रांसपेरेंसी और भ्रष्टाचार, ये दो ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, भ्रष्टाचार खत्म कर दूंगा। सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार तो ये सोलह हजार करोड़ कहां से आते हैं सर ये? और सारा पैसा अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट तो आपके अकाउंट में जाता है मोदी जी। आप बताइए जरा किसको बेनिफिट हुआ? अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन है? हिंडनबर्ग भी तो यही कहता था कि अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन है। रिकॉर्ड मैनुअल रखे जा रहे हैं। हमसे कहता है कि डिजिटल ट्रांजैक्शन करो, ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए, एक पैसा नहीं छुपना चाहिए, लेकिन खुद पर्दे के पीछे छुप कर काले कारनामे किए जाते हैं। बैंक के अंदर सिंपल डेबिट और क्रेडिट होता है, किसी ने पैसे डाले तो भाई साहब क्रेडिट होता है, निकाल लिए तो डेबिट हो गया, लेकिन electoral bonds में ना डेबिट है ना क्रेडिट है। हम उन्नीस सौ अस्सी या उन्नीस सौ साठ के जमाने में जी रहे हैं। कोई भी आए, कोऑपरेटिव बैंकों में इस ढंग के धांधलियाबाजी हुआ करती थी, अब फिर हो रही है। दिन दहाड़े डाका डाला जा रहा है आपकी और हमारी पॉकेट के ऊपर, दिन दहाड़े डाकुओं को सपोर्ट किया जा रहा है। इससे ज्यादा आप क्या कहोगे? ये एसबीआई की जो याचिका है, जो मैंने आपको प्रोविजंस कुछ बताया कि हमको और टाइम दिया जाए, किसने लिखी है? क्या एसबीआई ने खुद लिखी? क्या एसबीआई के चेयरमैन की रीढ़ की हड्डी नहीं बची है जो ये कह सके कि भाई मैं ये नहीं करूंगा, मैं आपको डिटेल दूंगा, दिन रात अपने एक हजार एम्प्लॉय बिठा दूंगा, क्या करना है? बाईस हजार एंट्री तो है टोटल मिला के। क्या दो दिन के लिए नहीं हो सकता था क्या ये काम? एक दिन में हो सकता था काम, लेकिन नहीं करना था, और आखिरी दिन आके फिर टाइम मांगा जा रहा है। मैं समझता हूं कि आरबीआई कहां पर है? RBI was to monitor it. RBI इसको मॉनिटर करता है। कोई भी बैंकिंग ट्रांजैक्शन इंडिया में होती है उसको आरबीआई मॉनिटर करता है। यहां पे मॉनिटर क्यों नहीं किया आरबीआई ने? कहां खड़ा है आरबीआई? यह सवाल शक्तिकांत दास से पूछना चाहिए कि भाई साहब आपके बैंकों के अंदर घोटाले हो रहे हैं सोलह हजार करोड़ के, अनकॉन्स्टिट्यूशनल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल आपके सारे अकाउंट्स चल रहे हैं, वहां पर इलीगल मनी आ रहा है और आप चुप बैठे हैं।
किसने कहा आपको चुप रहने को? कोई ना कोई ना कोई तो होगा। क्या डील हुई है आपकी? सवाल तो बनते हैं अब, जवाब तो बहुत लोगों को देना पड़ेगा। सिर्फ सवाल एसबीआई को नहीं देना, जवाब उनको नहीं देना है, बाकी इंस्टीट्यूशन को देना है, सेबी को भी देना है, बैंकिंग सिस्टम को देना है, आरबीआई को देना है। पर कौन पूछेगा? हवलदार तो आप है ना। डिजिटल वर्ल्ड का मजाक, करोड़ों अकाउंट्स एक सेकंड में पता लगते हैं, क्या डेबिट कार्ड ट्रांजैक्शन है, क्या क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। यहां बाईस हजार अकाउंट, बाईस हजार दो सौ सत्रह अकाउंट का नहीं पता लग रहा है पैसा किसके पास आ रहा है, किसके पास जा रहा है। और फिर एक सौ छत्तीस दिन चाहिए इनको, इक्कीस दिन तो ऑलरेडी निकल चुके हैं। कितने दिन चाहिए आपको भाई साहब? यानी कि आपको तीस जून इसके लिए चाहिए तब तक इलेक्शन खत्म हो जाए और ये मुद्दा ना बने इलेक्शन के अंदर, क्योंकि मोदी जी के गले की फांस बनेगा ये। ये फ्रॉड है, ये एक्सटॉर्शन है बेसिकली। ये जो पैसा आ रहा है, तीस कंपनियों के ऊपर रेड होती है, अभी पीछे खबर आई थी, और रेड पड़ने के यही ईडी सीबीआई IT के द्वारा, और रेड पड़ने के कुछ ही दिनों के अंदर अंदर तेईस कंपनियां पैसा दे देती हैं, एक सौ सत्तासी करोड़ जमा कर देती हैं, फाइलें बंद हो जाती हैं साहब। ये तो एक्सटॉर्शन का धंधा हो गया, ये तो गैंगस्टर करते हैं साहब, ये कोई और नहीं करता है। उनतीस ब्रांचेस के अंदर ये सारे के सारे डील होती हैं। कमाल की बात है, लिफाफों में बंद डील होती है, केवाईसी नहीं किया जाता, पूछा नहीं जाता आप कौन हैं, इस देश में पैसा लेके आ रहे हैं, कौन हैं आप, अंडरवर्ल्ड है, माफिया है, गैंगस्टर है, कौन है आप, नहीं पूछा जाता। सब कुछ मैनुअली होता है। मुझे कभी कभी लगता है कि आपकी और मेरी एक आम आदमी की केवाईसी दस बार की जाती कि आप जेन्युइन कस्टमर हो, लेकिन चोरों की केवाईसी नहीं होती, डकैतों की और स्मगलर्स की केवाईसी नहीं होती है। ट्रांसपेरेंसी के दौर पे ये ट्रांसपेरेंसी के ठेकेदार आपको क्या संदेश दे रहे हैं कि आप अंधकार में जा रहे हैं या प्रकाश में जा रहे हैं? क्या कोई भारत के इलेक्शंस को इन्फ्लुएंस कर रहा है? चाइना या अमेरिका या कोई और देश? इतना फंडिंग तो तभी आता है बाहर से हजारों करोड़ का इलेक्शंस को इन्फ्लुएंस करने के लिए कि वो चाहते कि हमारे टाइप के लीडर वहां रहें और वो जीतते रहें। कौन है ये? बोफोर्स के केस में इतने हंगामे हुए थे, वो तो चौसठ करोड़ था साहब, यहां तो सोलह हजार करोड़ है, और उसके अलावा बाकी जो अथाह पैसा आया वो अलग है। पेटीएम को बचाने की कोशिश कौन कर रहा है? विजय शेखर शर्मा को बार बार कौन बचाने की कोशिश कर रहा है? और उसका पैसा तो चाइना से आया है, सबको पता है। अलीबाबा, एंटफिन और ना जाने कितनी और कंपनियों से, सबको पता है कि वहां पर इलीगल कनेक्शन क्या है। पर दोस्तों कोई तो जवाब दे। भारत का भविष्य Chandrachud लिखेंगे।
जी हां, Chandrachud, डीवाई Chandrachud, माननीय Chandrachud, या तो इनका नाम भारत के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा या फिर इनका नाम भी उन्हीं अक्षरों में आएगा जहां पर हिंदुस्तान हमेशा उनसे सवाल करेगा कि जब हिंदुस्तान को आपकी जरूरत थी और जब हिंदुस्तान के हित में आपको निर्णय लेना था तो आपने निर्णय नहीं लिया और हिंदुस्तान को फिर से एक माफिया तंत्र के काले अंधकार युग में आपने झोंक दिया। बस यही, इतना ही। टेस्ट आपका नहीं है, टेस्ट मेरा नहीं है, टेस्ट भारत के 140 करोड़ नागरिकों का नहीं है, टेस्ट डीवाई Chandrachud साहब का है कि आप क्या निर्णय देंगे। क्या आप झुक जाएंगे या आप कॉन्स्टिट्यूशन को हाथ में लेके सत्यनिष्ठा से कहेंगे नहीं, मैं कोई आपको कंसेशन नहीं दूंगा और दो दिन के अंदर अंदर सारी डिटेल जनता के सामने आ जाएं। बस यही मुझे कहना है। शुक्रिया आपका बहुत बहुत। बिंदास बोल में आज के लिए इतना ही। मिलते हैं बहुत जल्दी अगले अंक में। शुक्रिया आपका।